शेख हसीना तो दिल्ली के हज़रबाद हाउस से ये सिधी तस्विर आप लेख सकते हैं बांगलदेश की प्रधान मंतरी शेख हसीना और भारत के प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी आपको बतादे भारत और बांगलादेश के बीच बाइस समझाटों पर अस्ताक्शन गुए हैं अगव बनुषेक मुझी बोट तो इंडिया बंगलदेश करेंश चिप्रेंश की बटन और रमोट इन गुए हैं अबजूद एगाँ प्रफ्वीजू कोई एगना एक्रवाई प्रफ्र य्क्राफ य्दोर्राओ आजए प्राइटीजू मैं आवाँ इन्वाँ इन्वाँ अग्ट एक्टुप मिनस्टर देत धर्म्टम्नों कारी कावता है to join the two prime ministers for the inauguration of one, the Radhikarpur Birol rail link carrying a goodwill consignment of high-speed diesel from Maligar Refinery Limited. second, a trial run for passenger trains between Khulna and Kolkata via Benapol and Petapol and thirdly, a bus service from Kolkata to Dhaka via Khulna. Excellency, these are light footage. प्रदाबाद हाउस से प्रधार मंतरी नरेंदर मूदी बारत के यहां पर मौजूद हैं, साथी बांगलादेश के प्रधार मंतरी भी यहां पर मौजूद हैं, और पश्चे मंगाल की मुख्यमंतरी ममता बनर जी भी यहां पर मौजूद हैं, और चाहे रेल मार्ग की बात की जाए, अब फिर बस सर्विस की बात की जाए, कलकता से धाका के बीच में बस सर्विस, बस सेवा को लेकर भी यहां पर बात निकल के सामने आई है, यहां रेल सेवा भी अब जल्द लोगों के लिए खुल जाएगी भारत से बांगलादेश के बीच की, कड़ी 22 समझोते भारत और बांगलादेश के बीच में यहां पर हुए है, एक हसीना और प्रदार मंतरी नरेंद्र मोदी के बीच में ये समझोते हुए हैं और भारत बांगलदेश को 50 करोड डॉलर यहां पर दिगार रिड के रूप में एक अधración रिफर्सी पित पांप्र इव सक्राइच केंगा अंशicाट्वरशी थे कि बीच में पौते ऩुछा मव में धित ंव टिग्यात्र प्रांस में ये था मिच रुप दीच वग्टो एख राख खरेए।की प्रिमेटर शेचलिट तरी प्रेश्ट चेचिक थे लिए ग्हिज्टीन थे खानो अप्रिमिसर् शेच अप्षिएग हिव्ट फ्रहर विछेश्ट तॉिस्ट पोर्ड पॉछला बोशाग इप्रिश्ट का ब्श प्रदा सुछ अपुछंट इओक इस अपरुटि शुओगो नवावर्षो लुए जवावर्षो जर बिजिए उनर्णाधर सुनालिय ज्द्धय जोडन एरा इन अध्योच बेंगोर से लुए जब बेपन बेपने हैं and our nation. The extraordinary transformation in our relationship and achievements in our partnership are a clear recognition of your strong and decisive leadership. Your decision to honor Indian soldiers who laid down their lives in the Liberation War of 1971 has deeply touched the people of India. Every Indian takes pride in the knowledge that Indian soldiers and Veer Mukti Jhoda fought together to liberate Bangladesh from the reign of terror. Friends, today, Excellency Sekhashina and I held productive and comprehensive discussions on the full range of our partnership.